नमस्कार दोस्तों, The Education Faculty पर आप सभी लोगों का स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं भारत की नदियाँ। भारत की नदियाँ में हम लोगों ने शुरू किया है प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ। प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ में हम लोगों ने पिछली क्लास में बात किया था कि बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ, उसमें से मुख्य थी आपकी ब्राह्मणी नदी, बैतरणी नदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, बैगी और तारमापाड़ी। आज हम लोग बात करेंगे अरब सागर में गिरने वाली नदियों की। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी नदियां हैं जो अरब सागर में गिरती हैं। ठीक, तो इसके लिए हम लोग बनाएंगे पहले भारत का नक्शा। इसमें देखिए ये है आपका गुजरात वाला क्षेत्र, इसके बाद आप आएंगे महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के बाद फिर ये आपका, ठीक। तो देखिए कौन-कौन सी नदियां हैं। तो नदियों की यदि बात करें हम लोग, अरब सागर में गिरने वाली नदियां, इधर आप जानते हैं अरब सागर है, इधर है आपका बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी। ठीक, तो अरब सागर में कौन-कौन सी नदियां गिरती है, देखिए इसको हम लोग उत्तर से दक्षिण तक, जैसे जैसे मतलब कि जैसे बहती है उत्तर से दक्षिण तक, ठीक उसी प्रकार इसको हम लोग देखते हैं। ठीक, देखिए सबसे पहले आपकी भावर नदी है, भादर नदी है, ये आपकी है भादर नदी, भादर नदी हो गई। इसके बाद आपका सतरंजी नदी है, ये आपकी सतरंजी नदी, सतरंजी नदी हो गई। इसके बाद आप देखेंगे तो साबरमती है, ये साबरमती है, साबरमती नदी है। इसके बाद माही नदी है, ये माही है। फिर नर्मदा है, ताप्ती है, ताप्ती है। फिर आप देखेंगे तो इधर आपकी है मांडवी नदी है, मांडवी नदी है। मांडवी नदी के बाद आप देखेंगे तो जवारी नदी है, जवारी नदी, शरावती नदी, शरावती नदी है। इसके बाद आप देखेंगे तो पेरियार है, भंवर पूजा, भरत पूजा। इसके बाद पेरियार है, फिर भरत पूजा, भरत पूजा, ठीक है ना। तो ये जो है कि आपका, ये आपका उत्तर है, उत्तर भारत, ये आपका दक्षिण भारत है। तो उत्तर से दक्षिण तक जो नदियाँ बहती है, जो अरब सागर में गिरती हैं, वो आपकी सबसे पहली है भादर, फिर सतरंजी है, फिर साबरमती है, माही है, नर्मदा है, ताप्ती है, मांडवी है, जवारी है, शरावती नदी है, पेरियार नदी है और भरत पूजा है। तो इसमें से मुख्य मुख्य नदियों को हम लोग पढ़ेंगे जो अक्सर परीक्षाओं में प्रश्न वहाँ से पूछा जाता है, ठीक ना। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे नर्मदा नदी की, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेंगे नर्मदा नदी के। पहला आपका है नर्मदा नदी। इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो इसका उद्गम मध्य प्रदेश में एक पहाड़ी है अमरकंटक, अमरकंटक से इसका जो है कि उद्गम होता है। नर्मदा नदी का उद्गम, उद्गम जो है इसका अमरकंटक से, अमरकंटक से। अमरकंटक कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है, एमपी में, अमरकंटक से, ठीक। अब मुहाना की बात करेंगे तो मुहाना इसका है अरब सागर में, मुहाना इसका है खंभात की खाड़ी में, खंभात की खाड़ी में। खंभात की खाड़ी कहाँ है? तो अरब सागर में है, ये अरब सागर में, अरब सागर में है, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब सवाल उठता है कि एक प्रश्न पूछा जाता है कि अरब सागर में गिरने वाली सबसे लंबी नदी कौन है? तो अरब सागर में गिरने वाली ये नर्मदा नदी सबसे लंबी नदी है। तो अरब सागर में, अरब सागर में गिरने वाली, अरब सागर में गिरने वाली सबसे लंबी नदी है, सबसे लंबी नदी है।
लंबी नदी है। यदि इसकी बेसिन की बात करेंगे, बेसिन वो होता है कि जिस क्षेत्र से नदियाँ बहती है, जिससे इसका बेसिन की बात करेंगे तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान के क्षेत्रों में ये बहती है। ठीक, बेसिन की बात करेंगे किन किन राज्यों में होकर बहती है, तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान में बहती है। राजस्थान में बहती है। ये नदी जो है कि आपकी नर्मदा नदी है, विंध्यन श्रेणी और सतपुड़ा श्रेणी के मध्य में बहती है। नर्मदा नदी विंध्य श्रेणी, यह नदी विंध्य श्रेणी, विंध्य श्रेणी और सतपुड़ा श्रेणी के मध्य बहती है। सतपुड़ा श्रेणी के मध्य बहती है, ठीक ना। ये जो है कि एस्चुरी बनाती है। ये जैसे इतने भी अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं, सब डेल्टा नहीं बना के एस्चुरी बनाती है। एस्चुरी क्यों बनाती है कि काफ़ी ऊंचाई से गिरती है, तो काफ़ी ऊंचाई के गिरने के वजह से इसके जितने भी अवसाद होते हैं वो जमा नहीं हो पाते हैं, बल्कि साथ ही में बह जाते हैं। तो ये कौन, ये क्या बनाती है, एस्चुरी बनाती है। तो नर्मदा नदी एस्चुरी बनाती है। अक्सर प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सी नदी है जो इस जो एस्चुरी बनाती है, डेल्टा नहीं बनाती है, तो उसमें ऑप्शन में रहता है नर्मदा और ताप्ती। तो नर्मदा और ताप्ती को याद रखिएगा कि ये डेल्टा नहीं बनाती है बल्कि एस्चुरी बनाती है। ठीक, तो नोट करिएगा दोस्त कि यह नदी, यह नदी जो है कि एस्चुरी बनाती है, एस्चुरी बनाती है, ठीक ना। इस पे देखिए कुछ जलप्रपात है, जलप्रपात की बात करेंगे, इसमें कुछ जलप्रपात है। जलप्रपात की बात करेंगे तो इसमें एक जलप्रपात है आपका धुआंधार जलप्रपात, धुआंधार जलप्रपात।
प्रपात। जलप्रपात क्या होता है दोस्तों कि जब नदियाँ किसी ऊंचाई से नीचे की तरफ गिरती है तो जो वो जो ढाल रहता है, जो उसको काट नहीं पाती है, तो उसी को जलप्रपात कहा जाता है। एक है आपका धुआंधार जलप्रपात कहाँ है? तो ये आपका जबलपुर में है। जबलपुर कहाँ है? मध्य प्रदेश में, जबलपुर में। इसके बाद एक है आपका सहस्त्रधारा, सहस्त्र धारा, सहस्त्रधारा, ठीक। तो ये जलप्रपात है। कौन कौन सा जलप्रपात बनाती है नर्मदा नदी? तो धुआंधार जलप्रपात और सहस्त्र धारा जलप्रपात बनाती है। इसमें कुछ शहर है, जैसे इसके किनारे कुछ शहर बसे हुए हैं, जैसे आपका जबलपुर है, होशंगाबाद है, ओमकारेश्वर है। तो इसको अगले पेज पे देख लेते हैं, क्योंकि जगह नहीं है, ठीक। तो नर्मदा नदी के बारे में इतना समझिएगा कि इसका उद्गम जो है कि अमरकंटक से होता है। अमरकंटक कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है, ठीक। ये मुहाना कहाँ बनाती है? तो खंभात की खाड़ी में बनाती है। खंभात की खाड़ी कहाँ है? तो गुजरात तट पे है, अरब सागर में। अरब सागर में गिरने वाली ये भारत की सबसे लंबी नदी है। यदि बेसिन की बात करें तो ये मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात गुजरात और राजस्थान में बहती है। यह नदी विंध्य श्रेणी और सतपुड़ा श्रेणी के मध्य में बहती है। यह डेल्टा नहीं बनाती है बल्कि एस्चुरी का निर्माण करती है। इसमें कुछ जलप्रपात है, जैसे धुआंधार जलप्रपात है आपका जबलपुर में। इसके बाद सहस्त्रधारा है, ये जलप्रपात है, ठीक ना। इसके अलावा कुछ परियोजनाएं इस पे है इंपॉर्टेंट, उसको भी देख लेते हैं हम लोग। और कुछ मुख्य शहर है इसके किनारे बसे हुए, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। यदि परियोजना की बात करें, परियोजना की बात करें कौन कौन सी परियोजना है, तो एक परियोजना आपकी है इंदिरा गांधी सागर परियोजना। एक परियोजना आपकी है इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी सागर परियोजना। इंदिरा गांधी सागर परियोजना ये कहाँ है? तो ये मध्य प्रदेश में है, एमपी में है। दूसरा आपका है सरदार सरोवर परियोजना, सरदार सरोवर परियोजना, सरदार सरोवर परियोजना।
सरदार सरोवर परियोजना कहाँ है? तो ये आपका गुजरात में है, गुजरात में है। ठीक, इसके किनारे कुछ शहर बसे हुए हैं, जैसे कुछ महत्वपूर्ण शहर है। जैसे महत्वपूर्ण शहर की बात करेंगे तो प्रमुख शहर, प्रमुख शहर की बात करेंगे तो एक है आपका जबलपुर, होशंगाबाद, होशंगाबाद, इसके बाद आपका ओमकारेश्वर, ओमकारेश्वर, ओमकारेश्वर। ठीक, तो ये रहे आपके नर्मदा नदी। नर्मदा नदी के बाद हम लोग बात करेंगे ताप्ती नदी की। ठीक, ताप्ती नदी की बात हम लोग कर लेते हैं। अगला आपकी नदी है ताप्ती नदी। ताप्ती नदी अगली है आपकी ताप्ती नदी। ठीक, ताप्ती नदी की बात करेंगे तो इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो उसका उद्गम होता है, उद्गम की बात करेंगे, उद्गम इसका होता है सतपुड़ा श्रेणी से। सतपुड़ा श्रेणी से उद्गम होता है। ये कहाँ पे है? तो आपका सतपुड़ा श्रेणी मध्य प्रदेश में है, एमपी में। ठीक, मुहाना की बात करेंगे तो मुहाना कहाँ बनाती है? खंभात की खाड़ी में। कहाँ पे? खंभात की खाड़ी में। खंभात की खाड़ी में मुहाना बनाती है। ये जो है कि सतपुड़ा और अजंता श्रेणी के मध्य में बहती है। ताप्ती नदी आपकी सतपुड़ा और अजंता श्रेणी के मध्य बहती है। ताप्ती नदी, ताप्ती नदी सतपुड़ा और अजंता श्रेणी के मध्य बहती है, श्रेणी के मध्य बहती है।
ठीक, तो ताप्ती नदी सतपुड़ा और अजंता श्रेणी के मध्य बहती है। इसके अपवाह द्रोणी की बात करेंगे तो मतलब किस क्षेत्र में बहती है, तो महारा-, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात में बहती है। इस पे कुछ परियोजना है, जैसे आपकी परियोजना की बात करेंगे, इसकी मुख्य परियोजनाएं हैं, परियोजनाएं। ठीक, ताप्ती नदी की कुछ परियोजनाएं हैं, जैसे आपकी उकाई है, उकाई है, एक है आपका काकरापारा, काकरापारा। ताप्ती नदी भी जो है कि डेल्टा नहीं बनाती है, बल्कि ये एस्चुरी बनाती है। ये जो है कि एस्चुरी बनाती है। अगर इस शहर की बात करेंगे तो शहर, मुख्य शहर की बात करें, इसके किनारे मुख्य शहर जो बसे हैं, मुख्य शहर में आपका सूरत है। सूरत जो है कि किस नदी किनारे बसा हुआ है, तो ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है। ठीक, ये जो है कि डेल्टा नहीं बनाती है बल्कि एस्चुरी बनाती है। ताप्ती नदी, ताप्ती नदी जो है कि एस्चुरी बनाती है, एस्चुरी बनाती है। ठीक, तो ये रहे आपके ताप्ती से बनने वाले जितने भी इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं जी बन सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न तो यही बन सकता है कि ताप्ती नदी जो है कि कहाँ, किस किस क्षेत्र में गिरती है, तो ये अरब सागर में गिरती है। ठीक, इसका मुहाना कहाँ है, तो अरब सागर खंभात की खाड़ी में। उद्गम कहाँ से इसका है, तो सतपुड़ा श्रेणी से, कहाँ से, मध्य प्रदेश में। ठीक, ये जो है कि ताप्ती नदी आपकी सतपुड़ा और अजंता श्रेणी के मध्य में बहती है। इसकी परियोजनाएं हैं कौन कौन सी, उकाई परियोजना है, काकरापारा है। ठीक, मुख्य शहर की बात करेंगे तो सूरत। ठीक, और ताप्ती नदी जो है कि एस्चुरी नहीं बनाती है। अगली नदी की हम लोग बात कर लेते हैं। अगली नदी आपकी है साबरमती। ठीक, अगली नदी आपकी है साबरमती। तीसरी नदी आपकी है साबरमती। साबरमती। ठीक, सबसे पहला प्रश्न ये उठता है कि उद्गम कहाँ से होती है, मतलब ये कहाँ से उत्पन्न होती है। तो उद्गम की बात करेंगे, उद्गम की बात करेंगे तो यह है डेबर, एक क्षेत्र है आपका राजस्थान में डेबर। डेबर कहाँ है? तो उदयपुर जिला में है। उदयपुर, राजस्थान के उदयपुर जिला में एक स्थान है आपका डेबर। तो उदयपुर कहाँ है? तो राजस्थान में। ठीक, तो राजस्थान के उदयपुर जिला में एक डेबर नामक स्थान है, वहाँ से जो है कि इसका उद्गम होता है। अगर मुहाना की बात करेंगे तो मुहाना कहाँ बनाती है अपना? ये मुहाना बनाती है खंभात की खाड़ी में। खंभात की खाड़ी में अपना ये मुहाना बनाती है। परियोजना की बात करेंगे तो परियोजना इसमें है धरोई। परियोजना की बात करेंगे, परियोजना आपकी है धरोई, धरोई बांध। तो धरोई बांध किस नदी पे है? तो साबरमती पे है। ठीक, इसके किनारे कुछ शहर बसे हुए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे अहमदाबाद और गांधी सागर। तो शहर, कुछ मुख्य शहर की बात करेंगे, मुख्य शहर, मुख्य शहर की बात करेंगे तो अहमदाबाद, अहमदाबाद, गांधी सागर, गांधी सागर है। ठीक, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। साबरमती, साबरमती जो है कि कहाँ से निकलती है? तो राजस्थान के टेबर नामक स्थान से निकलती है। मुहाना इसका खंभात की खाड़ी में है। परियोजना इसकी कौन सी है? तो धरोई बांध है, इस पे, इस नदी किनारे, इस नदी पे बनाया गया है। ठीक, मुख्य शहर की बात करेंगे तो अहमदाबाद और गांधी सागर किस किनारे बसा है? तो साबरमती के। ठीक, इसकी अगली नदी आपकी लूनी नदी है। अगला आपका है लूनी नदी, लूनी नदी। ठीक, अगली आपकी लूनी नदी है। तो लूनी नदी ये अंतःस्थलीय नदी है। अंतःस्थलीय नदी का मतलब ये होता है कि वह कहीं मुहाना नहीं बनाती है, बल्कि किसी, किसी जगह पे ही, जैसे स्थल पे ही वो विलुप्त हो जाती है, तो ऐसी नदी को अंतःस्थलीय नदी कहते हैं। ठीक, अंतःस्थलीय नदी का मतलब ये होता है कि वह नदी किसी स्थल में ही विलुप्त हो जाती है, तो ऐसी नदी को हम लोग अंतःस्थलीय नदी कहते हैं। ठीक, तो इसका उद्गम कहाँ से होता है?
इसके उद्गम की बात करेंगे तो नाग पहाड़ी है। नाग पहाड़ी कहाँ से? अजमेर से। अजमेर कहाँ है? तो राजस्थान में है। तो नाग पहाड़ी से निकलती है लूनी नदी। ठीक, ये मुहाना कहाँ बनाती है? तो अपना कच्छ के रण में बना, मुहाना बनाती है। मुहाना बनाती है अपना कच्छ के रण में, कच्छ के रण में। ठीक, अगली नदी आपकी है माही नदी। माही नदी, ठीक, ये कहाँ से निकलती है? तो माही नदी जो है कि इसका उद्गम की बात करेंगे, इसका उद्गम होता है आपका मेहद झील से। मेहद झील से होता है। मुहाना इसका खंभात की खाड़ी में है। खंभात की खाड़ी, खंभात की खाड़ी में होते है, होता है। इसकी सबसे खास बात है कि यह मक, यह कर्क रेखा को दो बार काटती है। ठीक, माही नदी जो है, माही नदी कर्क रेखा को, कर्क रेखा को दो बार, कर्क रेखा को दो बार काटती है। यह माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। इसके शहर की बात करेंगे, इसके शहर कौन सा शहर बसा हुआ है इसके किनारे, तो आपका बांसवाड़ा है। ठीक, इसके अलावा यदि बात करेंगे तो एक है आपकी घग्गर नदी। घग्गर नदी जो कि कहाँ से निकलती है, तो ये शिवालिक की पहाड़ी से निकलती है। अब मुहाना कहाँ बनाती है, तो, तो हनुमानगढ़ राजस्थान में अपना मुहाना बनाती है। ठीक, घग्गर नदी जो है कि इसका शिवालिक पहाड़ी से निकलती है, मुहाना इसका हनुमानगढ़ राजस्थान में। तो कोई विशेष उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। अगली नदी आपकी मांडवी नदी, तो मांडवी नदी को हम लोग देख लेते हैं। अगली नदी आपकी मांडवी नदी।
तो मांडवी नदी की बात करें तो इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो पश्चिमी घाट से। इसका उद्गम होता है पश्चिमी घाट से। मुहाना अरब सागर, अरब सागर में कहाँ? गोवा के पास, गोवा के पास। ठीक, तो मांडवी नदी कहाँ से निकलती है? तो पश्चिमी घाट से निकलती है। मुहाना कहाँ बनाती है? तो गोवा के पास अरब सागर में। ठीक, इसे जो है कि गोवा की जीवन रेखा कहा जाता है। इस नदी को, मांडवी नदी को, मांडवी नदी को गोवा का जीवन रेखा कहा जाता है, जीवन रेखा कहा जाता है, जीवन रेखा कहा जाता है। ठीक, अगली नदी आपकी है शरावती नदी। शरावती नदी का उद्गम जो है कहाँ से होता है? तो शिमोंग कर्नाटक से। अगली नदी आपकी है शरावती नदी। ठीक, तो शरावती नदी का उद्गम कहाँ से होता है? उद्गम की बात करेंगे तो ये कर्नाटक से, शिमोंग, शिमोंग की कर्नाटक से। कहाँ से इसका उद्गम होता है? तो शिमोंग किस स्थान पे? तो कर्नाटक में। मुहाना कहाँ बनाती है? तो अरब सागर में बनाती है। इसके कुछ परियोजना है, जैसे परियोजना के अलावा इस पर एक आपका जलप्रपात है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है कि महात्मा गांधी जलप्रपात किस नदी पे है या तो गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पे है, तो शरावती नदी पे है। ठीक, तो शरावती नदी के मुख्य जो है कि जलप्रपात कौन कौन से है? जलप्रपात की बात करेंगे, जलप्रपात है आपका गरसोप्पा, गरसोप्पा या तो इसी को कहा जाता है महात्मा गांधी जलप्रपात।
महात्मा गांधी जलप्रपात, महात्मा गांधी जलप्रपात है, ठीक। और लास्ट में आपकी है पेरियार नदी, लास्ट में आपकी है पेरियार नदी। पेरियार नदी की सबसे मुख्य बात यह है कि इसे कहा जाता है केरल की जीवन रेखा। पेरियार नदी को केरल की जीवन रेखा कहा जाता है, केरल की जीवन रेखा कहा जाता है, ठीक ना। तो ये रहे आपके अरब सागर में गिरने वाली कुछ मुख्य नदियां हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट थी, इसको हम लोगों ने पढ़ लिया है। अब आने वाले क्लासेस में हम लोग बात करेंगे भारतीय जलवायु की, ठीक। उसको हम लोग देखेंगे कि भारत में कैसे वर्षा होती है, कैसे जो है कि प्रभावित करता है, ठीक, कौन-कौन सी ऐसी घटनाएं हैं जो मानसून काल में होती है, ठीक दोस्तों। तो आज हम लोग यहीं तक रहने देते हैं। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, एंजॉय करते रहिए दोस्तों। The Education Faculty को जितना हो सके उतना शेयर और सब्सक्राइब करिए दोस्तों, अपने दोस्तों मित्रों यारों से भी करवाइए। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।